Hello friends, welcome back to judiciary cracker. आज का हमारा टॉपिक है commencement of proceeding before magistrate. आज हम बात करेंगे section 204 से 210 की कि कोग्निजेंस लेने के बाद MAGISTRATE का क्या प्रोसीजर फॉलो करता है, MAGISTRATE क्या स्टेप्स लेता है, क्या नेसेसरी चीज़ें हैं जो MAGISTRATE को करनी होती है। आज हम स्पेसिफिकली देखेंगे कि प्रोसेस कैसे इशू करता है MAGISTRATE, पर्सनल अटेंडेंस क्या वो अक्यूज़ की डिस्पेंस कर सकता है, क्या उसे पर्सनली अपीयर कोर्ट में होने से मना कर सकता है, छूट दे सकता है, समन पेटी केसेस में कब इशू होता है, ये पेटी केसेस क्या है, अक्यूज़ को जो भी स्टेटमेंट सप्लाई डॉक्यूमेंट्स हम दे रहे हैं वो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होंगे जो अक्यूज़ को हमें सप्लाई करवाने हैं free of cost, session court का केस का कमिटल कैसे होता है, और जब एक ही केस पे पुलिस रिपोर्ट हो और प्राइवेट कंप्लेन भी हो तो उस केस के अंदर MAGISTRATE को क्या प्रोसीजर फॉलो करना है। तो ये सारी बातें जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करिए। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं issue of process. Issue of process section 204 ये बोलता है कि कोर्ट जब कोग्निजेंस ले लेता है और MAGISTRATE को लगता है कि सफिशिएंट ग्राउंड्स है प्रोसीड करने के लिए फर्दर, तो कोर्ट क्या कर सकता है, दो चीज़ें कर सकता है। पहला, समन के समन केस है तो समन इशू करेगा, वारंट केस है तो समन या वारंट कुछ भी इशू करेगा। इसका मेन पर्पज़ यही होता है कि अक्यूज़ को बाउंड करना कोर्ट के स-, अ, सामने प्रेजेंट होने के लिए। पर कोर्ट जो है वो कोई भी समन या वारंट जब तक इशू नहीं करेगी जब तक प्रोसिक्यूशन ने अपनी विटनेस लिस्ट सबमिट नहीं करी है। अगर प्रोसिक्यूशन ने अपनी विटनेस लिस्ट सबमिट नहीं करी है तो कोर्ट जो है ना समन इशू करेगी ना वारंट इशू करेगी। ये इंपॉर्टेंट है। कोर्ट समन और वारंट तभी इशू करेगी तब प्रोसिक्यूशन ने विटनेस लिस्ट सबमिट की हो। और ये जो समन और वारंट होगा उसके साथ कंप्लेंट की कॉपी होनी चाहिए अगर वो राइटिंग में है। अगर किसी पर्सन ने कंप्लेन की है और वो कंप्लेंट राइटिंग में की है, हमने जैसे देखा टू डी के अंदर के कंप्लेंट ओरल भी हो सकती है, राइटिंग में भी हो सकती है, पर अगर कंप्लेंट राइटिंग में की गई है तो समन या वारंट के साथ कॉपी कंप्लेंट की अटैच होनी ज़रूरी है। और अगर कोई पर्सन कोई लॉ के अंदर प्रोसेस फ़ी रिक्वायर्ड है एग्जीक्यूशन के लिए या जो भी समन के लिए, अगर प्रोसेस फ़ी देनी है कोई लॉ के अंदर और अगर अक्यूज्ड वो प्रोसेस फ़ी नहीं देता है तब तक कोर्ट जो है प्रोसेस इशू नहीं करेगी। और अगर रीज़नेबल टाइम में, अगर रीज़नेबल टाइम में भी प्रोसेस फीस नहीं दी जाती है तो कोर्ट क्या करेगा, डिसमिस कर देगा कंप्लेन को। कोर्ट डिसमिस कर देगा कंप्लेन को। और लास्ट इंपॉर्टेंट है, इसका एक्सेप्शन है कि जो section 204 है ना वो सेक्शन 87 crpc पे अफेक्ट नहीं करता है। सेक्शन 87 का ओवरराइडिंग इफेक्ट है section 204 पे।
अब एक चीज़ और है यहाँ पे ध्यान रखना कि जब MAGISTRATE ने जो किया है अक्यूज़ को समन कर दिया, बात ध्यान से सुनना, MAGISTRATE ने अक्यूज़ को समन कर दिया है अपने सामने प्रेजेंट होने के लिए, तो इसका मतलब क्या है कि प्रोसीडिंग जो है वो कमेंस हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है। कंप्लेन के बेसिस पे MAGISTRATE ने अक्यूज़ को समन कर दिया है अपने समक्ष उपस्थित होने के लिए, प्रेजेंट होने के लिए, तो जो MAGISTRATE है क्या बोला जाएगा, MAGISTRATE ने कोग्निजेंस ले लिया है और प्रोसीडिंग स्टार्ट कर दी गई है। इसके बाद क्या करेगा MAGISTRATE जो है section 203 में अगर उसे लगता है कि कोई ग्राउंड नहीं बन रहा है, बाद में इशू समन इशू करने के बाद वो 203 में कंप्लेंट को डिसमिस नहीं कर सकता है। अगर एक बार प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई है तो वो section 203 के अंदर MAGISTRATE जो है कंप्लेंट को डिसमिस नहीं कर सकता है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे power to dispense personal attendance of accused. क्या MAGISTRATE जो है section 205 के अंदर अक्यूज्ड को अलाउ कर सकता है कि वो प्लीडर के थ्रू प्रेजेंट हो जाए, प्लीडर के द्वारा प्रेजेंट हो सकता है, समन उसको भेज देंगे और उसको पर्सनली कोर्ट के अंदर प्रेजेंट होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। पर अगर कोर्ट को लगता है कि कोई भी प्रोसीडिंग्स की कोई भी स्टेज पे कि अक्यूज्ड की प्रेजेंस नेसेसरी है तो वो उसे बाउंड कर सकते हैं पर्सनल अटेंडेंस कोर्ट में देने के लिए। अब ये जो सेक्शन है इंपॉर्टेंट है इसका ये समझना, ये जो सेक्शन है 205 ये सिर्फ इनिशियल अपीयरेंस से आपको छूट देता है, ना कि फाइनल स्टेज जब ट्रायल पे होती है उससे नहीं देता है। section 205 का मेन पर्पज़ यही है कि आपको इनिशियल अपीयरेंस कोर्ट के सामने प्रेजेंट होने से एग्जेम्प्ट देना, ना कि जब फाइनल ट्रायल चल रहा हो उससे अपीयरेंस से आपको एग्जेम्प्ट करना। section 205 में आपको सिर्फ इनिशियल अपीयरेंस से एग्जेम्पशन मिलता है। ये पावर जो MAGISTRATE की है ना section 205 के अंदर, ये MAGISTRATE समन केस में समन जब इशू हो गया है, चाहे समन वारंट केस का हो या समन केस हो, चाहे वारंट केस में या समन केस में जब MAGISTRATE ने समन इशू किया है तो उसमें यूज़ कर सकता है। पर जहाँ MAGISTRATE ने वारंट इशू किया है वहाँ पे section 205 अप्लाई नहीं करेगा। अगर MAGISTRATE ने समन की जगह वारंट इशू कर दिया है तो वहाँ पे 205 अप्लाई नहीं करेगा। वारंट इशू करने के साथ MAGISTRATE डिस्पेंस कर ही नहीं सकता अटेंडेंस अक्यूज की, वो बाउंड है। वारंट का मतलब ही यही होता है कि आप उसे कोर्ट के समक्ष, मेरे समक्ष उसे पकड़ के लेके आइए, तो वहाँ पे section 205 अप्लाई नहीं करेगा। 205 आप डिस्पेंस सिर्फ जब आपने अक्यूज को समन किया है उसी केस में आप कर सकते हैं। अब एक चीज़ और है, crpc में जो पर्सनल अटेंडेंस हम डिस्पेंस कर रहे हैं वो दो सेक्शन और है, 273 और 317। यहाँ पे भी हम पर्सनल अटेंडेंस डिस्पेंस कर रहे हैं 205 के साथ।
चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे कि special summon in petty cases. अब इसका ये है अलाउ कि आप बिना कोर्ट में आए अगर आप प्लीड गिल्टी करते हैं, section 206 का मेन कॉन्सेप्ट यही है कि आपकी कोर्ट में प्रेजेंस जो है वो ज़रूरी नहीं है। आप बिना कोर्ट में आए प्लीड गिल्टी करके, पीजी करके आप सिर्फ अपना फ़ाइन का अमाउंट कोर्ट में भिजवा दीजिए और आपका केस ओवर हो जाएगा, आपको कोर्ट में प्रेजेंट होने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये जो special summon in petty cases है ये यही बोलता है। अब ये जो पेटी केसेस है, पेटी केसेस मतलब क्या है कि ये पेटी केसेस वो होते हैं जो एक हज़ार रुपये तक के फ़ाइन से पनिशेबल है। इसके अंदर एम वी एक्ट इंक्लूड नहीं है, एम वी एक्ट का कोई भी पनिशमेंट section 206 CrPC में इंक्लूड नहीं है, और कोई भी और लॉ का भी पनिशमेंट कन्विक्शन जहाँ पे प्लीड गिल्टी अक्यूज ने किया है उसकी एब्सेंस में और उसे कन्विक्ट किया जाएगा, उसे सज़ा दी जाएगी, तो वो वाला special summon in petty cases section 206 में इंक्लूड नहीं है। ये सेक्शन सिर्फ इतना ही अलाउ करता है अक्यूज को कि वो अपनी कोर्ट में बिना प्रेजेंट हुए, कोर्ट में एब्सेंट रहते हुए भी प्लीड गिल्टी करते हुए सिर्फ फाइन देके, मेयर फाइन जुर्माना भर के अपने आप को जो भी है केस ख़त्म कर सकता है। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है हमें, जो section 206 का जो स्कोप है ना, ये जो स्कोप ये अमेंडमेंट के थ्रू इंक्रीज़ कर दिया गया था 1978 के अंदर। इसके अंदर ये बोला कि स्टेट गवर्नमेंट चाहे ना तो MAGISTRATE को एम्पावर कर सकती है कि वो कंपाउंडेबल ऑफेंस, कंपाउंडेबल ऑफेंस यानी क्षमनीय अपराध 320 के अंदर, तो जहाँ पे MAGISTRATE को लगता है कि सिर्फ कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के अंदर भी वो एक्सरसाइज कर सकता है section 206 का जुरिस्डिक्शन, या फिर कोई ऐसा ऑफेंस जिसकी पनिशमेंट जो है 3 साल है या फ़ाइन है या दोनों है, या तो 3 साल की सज़ा है या फ़ाइन है या दोनों है, तो उसके अंदर MAGISTRATE को लगता है कि सिर्फ फ़ाइन इम्पोज करने से ही जस्टिस सर्व हो जाएगा, जस्टिस रेंडर हो जाएगा, जस्टिस लोगों को, जस्टिस लोगों को मिल जाएगा। तो ऐसे केस के अंदर MAGISTRATE जो है वो section 206 के अंदर भी डील कर सकता है। अभी हमने कहा कि पेटी केसेस क्या होता है, रुपीस 1000 तक के फ़ाइन की बात, पर यहाँ पे अमेंडमेंट से इसका स्कोप बढ़ा दिया है, स्टेट गवर्नमेंट को पावर दी है कि वो कोग्निजेबल ऑफेंसेस में भी MAGISTRATE को अलाउ कर सकते हैं। साथ ही ऐसा ऑफेंस जिसकी सज़ा 3 साल की है या फ़ाइन है या दोनों है, और ऐसे केस में MAGISTRATE को लगता है कि सिर्फ फ़ाइन देने से ही जस्टिस सर्व हो जाएगा, तो वो 206 सेक्शन अप्लाई कर सकता है, इम्पोज फ़ाइन करके 206 के अंदर उसे स्पेशल समन भेज सकता है। नेक्स्ट हम देखेंगे अब supply to accused the copy of statement. इसके अंदर हम देखेंगे section 207 208 ये बताता है कि जब केस जो है section 207 हमारा डील करता है कि अक्यूज को वो सारे डॉक्यूमेंट देना जब केस जो है आपका पुलिस रिपोर्ट पे इंस्टीट्यूट हुआ है। ध्यान रखना, जब चार्जशीट फाइल हुई है तो अक्यूज को जो भी सप्लाई दी जाती है वो section 207 में दी जाएगी। और 207 के अंदर उसे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स दिए जाते हैं, उसे पुलिस रिपोर्ट दी जाती है यानी चार्जशीट दी जाती है, एफआईआर की कॉपी दी जाती है, जो भी 161 के स्टेटमेंट है वो दिए जाते हैं, 164 का कोई कन्फेशन है, कोई स्टेटमेंट है वो दिया जाता है, और साथ ही साथ अगर कोई 176 क्लॉज री इंक्वेस्ट का कोई रिपोर्ट है तो वो भी दी जाएगी।
और अगर कुछ लगता है MAGISTRATE को कि ये जो है अक्यूज को सप्लाई नहीं करनी है, तो वो डॉक्यूमेंट्स वो जो है वो अक्यूज को बिना सप्लाई किए रोक भी सकता है पुलिस ऑफिसर की रिक्वेस्ट पे। ये जो भी डॉक्यूमेंट्स हम सप्लाई कर रहे हैं section 207 के अंदर, section 207 में हम जो भी डॉक्यूमेंट सप्लाई कर रहे हैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट सप्लाई की जाती है, अक्यूज्ड पर्सन से कोई रुपए नहीं लिए जाते हैं, कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो दिमाग में आना चाहिए कि अगर 207 की कंप्लाइंस नहीं हुई है, MAGISTRATE ने अक्यूज्ड को रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स जो है प्रोसीडिंग्स में दिए ही नहीं है, तो इस केस में क्या होगा? अगर जो भी कन्विक्शन अगर MAGISTRATE ने किया है तो वो सेट असाइड कर दिया जाएगा। अगर 207 की पालना नहीं हुई है, 207 फॉलो नहीं हुआ है, तो प्रोसिक्यूशन का जो भी ग्राउंड्स है जिसके बेसिस पे कन्विक्शन हुआ सब सेट असाइड हो जाएँगे। यही बात कोर्ट ने बोली थी गया, गयादर वर्सेस स्टेट के केस में, गयादर वर्सेस स्टेट के केस में। फिर आता है हमारा section 208। 208 हमारा डील करता है, बताता है कि अक्यूज को डॉक्यूमेंट्स देना जब केस जो इंस्टीट्यूट हुआ है हमारा other than police report, other than police report मतलब कंप्लेन केस, अगर कंप्लेन के बेसिस पे केस इंस्टीट्यूट हुआ है तो उसकी कंप्लायंस जो है section 208 के अंदर दी जाती है। तो यहाँ पे भी बिना देरी करते हुए section 208 के अंदर हम फ्री ऑफ कॉस्ट अक्यूज को क्या डॉक्यूमेंट्स देंगे, कोई भी स्टेटमेंट जो section 200 या 202 के अंदर रिकॉर्ड किए गए हैं वो सारे फर्निश करवाएँगे। कोई स्टेटमेंट अगर 161, 164 के अंदर रिकॉर्ड किए गए हैं स्टेटमेंट कन्फेशन हमें वो देंगे। और कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट जिसमें MAGISTRATE जो भी कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट जो MAGISTRATE के सामने प्रेजेंट हुए हैं जिस पे प्रोसिक्यूशन रिलाई करता है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स भी हम 208 के अंदर अक्यूज पर्सन को फर्निश करवाएँगे। तो ये था सप्लाई ऑफ अक्यूज। पर एक चीज़ सप्लाई ऑफ अक्यूज में हमें ध्यान रखनी है, अगर इनकी पालना नहीं हुई है 207 की, 208 की, तो ये क्या होगा, कन्विक्शन को सेट असाइड इजीली करवाया जा सकता है, कन्विक्शन का कोई इफेक्ट नहीं होगा अगर MAGISTRATE बिना इनकी कंप्लाइंस करके आगे बढ़ते हैं तो। नेक्स्ट हम देखेंगे section 209 commitment, commitment of case to court of session. अब MAGISTRATE को लगता है यहाँ पे, जैसा हमने पीछे देखा था कि कोर्ट ऑफ सेशन जो केस है एक्सप्रेसली कमिटल के द्वारा ही लेता है, अनलेस एक्सप्रेसली प्रोवाइडेड नहीं है कोड के अंदर। तो मैं इन जनरल रूल क्या हुआ कि कोर्ट ऑफ सेशन सारे केसेस कैसे लेगा, कमिटल के थ्रू लेगा। अब यहाँ पे section 209 बोलता है हमने कि जब MAGISTRATE को लगता है जो ऑफेंस जो है वो एक्सक्लूसिवली सेशन ट्रायबल है, तो वो केस को कमिट कर देगा कंप्लाइंस करते हुए section 207 की और 208 की, यानी सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो अक्यूज को फर्निश करवाएगा और जो भी डॉक्यूमेंट आर्टिकल एविडेंस जो प्रोड्यूस हुए हैं कोर्ट के सामने वो सारे के सारे फॉरवर्ड कर देगा सेशन कोर्ट में और पीपी को, पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिफाई करेगा। साथ में बेल के प्रोविजंस को ध्यान में रखते हुए अगर अक्यूज्ड एंटाइटल है बेल के लिए या उसे बेल दी जा सकती है तो वो बेल पे छोड़ दिया जाएगा, अनलेस नहीं तो अदरवाइज MAGISTRATE जो है बाउंड है कि अक्यूज्ड पर्सन का वो रिमांड में भेज दे जब तक सेशन ट्रायल कंप्लीट नहीं होता है और केस को कमिट कर देगा।
ये चीज़ है कमिटल की। कमिटल से पहले अगर हम देखते हैं ना कि अगर केस कमिट हो रहा है सेशन कोर्ट में, तो हमें ध्यान रखना है कि जो सप्लाई करवा रहे हैं हम 207 208 के अंदर अक्यूज को, वो MAGISTRATE ही करवाता है। वो सिर्फ एविडेंस फॉरवर्ड करता है ऊपर फर्दर और पीपी को नोटिफाई करता है कि केस जो है सेशन कोर्ट में कमिट कर दिया गया है पर्टिकुलर केस। और साथ ही हमें ये ध्यान में रखना है यहाँ पे अक्यूज को जो है वो रिमांड में भेज दिया जाता है। अगर वो बेल के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग बेल लेने के लिए एंटाइटल नहीं है तो उसे रिमांड में भेज दिया जाएगा अनलेस सेशन ट्रायल कंप्लीट नहीं होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि ऐसे केसेस जब कंसोलिडेशन, जहाँ पे पुलिस रिपोर्ट भी हो और प्राइवेट कंप्लेन भी हो section 210 में, यानी एक ऐसा केस जिसमें कंप्लेन भी हो गई है, प्राइवेट कंप्लेन भी MAGISTRATE के सामने कर दी गई है और पुलिस एफआईआर भी आपने करवा दिया, पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी एक पर्टिकुलर ऑफेंस के रिगार्डिंग कंटिन्यू हो रही है, तो ऐसे केस में क्या करेगा MAGISTRATE, जो सारी प्रोसीडिंग्स, जो भी कंप्लेन केस के रिगार्डिंग उसने जो भी सारी प्रोसीडिंग ली है उस पर स्टे लगा देगा और पुलिस रिपोर्ट को, पुलिस ऑफिसर जो इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट कर रहा है उसकी रिपोर्ट मंगाएगा, उसकी रिपोर्ट आने का वेट करेगा। अब, अब चीज़ जो समझनी है कि अगर पुलिस रिपोर्ट, पुलिस रिपोर्ट जो है वो बताती है कि भाई कोई ऑफेंस मेड आउट ही नहीं हो रहा है, अगर पुलिस रिपोर्ट ये बताती है कोई ऑफेंस मेड आउट नहीं हो रहा है, तो वो क्या करेगा, कंप्लेन केस में जो भी प्रोसीडिंग उसने स्टे करी थी उसे स्टे हटा देगा और फर्दर उसको प्रोसीडिंग्स कंटिन्यू करेगा। पर अगर पुलिस रिपोर्ट पॉजिटिव आती है, पुलिस रिपोर्ट बताता है कि ऑफेंस मेड आउट होते हैं, तो वो कंप्लेन केस को और पुलिस रिपोर्ट को दोनों को ऐसे ही डील करेगा जैसे वो दोनों पुलिस रिपोर्ट पे इंस्टीट्यूट हुए हैं और दोनों को स्टार्ट प्रोसीडिंग क्लब इन करके कंसोलिडेट करके एक ही प्रोसीडिंग चलाएगा, ऐसे ही कि जैसे वो पुलिस रिपोर्ट पे ही इंस्टीट्यूट हुए हैं। दो चीज़ है फिर समझना, अब जहाँ पे प्राइवेट कंप्लेन भी है और पुलिस रिपोर्ट, पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है, पुलिस कंप्लेन भी चल रही है, तो MAGISTRATE जो है वो MAGISTRATE क्या करेगा, जो भी आपकी कंप्लेन की जो भी प्रोसीडिंग्स है उस पर लगाएगा स्टे। MAGISTRATE क्या करेगा, जो कंप्लेन की प्रोसीडिंग्स है उस पर लगाएगा स्टे। सेकंड काम, अगर दूसरा पॉइंट, अगर पुलिस रिपोर्ट जो आती है वो नेगेटिव आती है तो MAGISTRATE क्या करेगा, जो भी कंप्लेन केस के अंदर स्टे लगाया था उसे विड्रॉ करेगा और वो प्रोसीडिंग्स कंटिन्यू करेगा। सेकंड बताता है अगर पुलिस रिपोर्ट जो है आती है पॉजिटिव, नेगेटिव की जगह पॉजिटिव आती है, तो वो कंप्लेन केस को और पुलिस रिपोर्ट के केस को दोनों को कंसोलिडेट करके ऐसे डील करेगा जैसे वो पुलिस रिपोर्ट पे ही इंस्टीट्यूट हुआ है। तो ये था friends commencement of proceedings before magistrate, magistrate कैसे प्रोसीड करता है फर्दर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। That's all for the day, have a good day.